हेलो वेलकम गाइस, स्वागत है आप सबका। हम अभी देखते हैं कि 300 core java interview question, उसका सेट फर्स्ट। अब हम यहाँ पे ये देखेंगे बेसिकली कि जो मेन जावा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटरव्यूज़ वगैरह में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर हम किसी भी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाते हैं या फिर कहीं भी हम कोई पेपर देने जाते हैं जो कंप्यूटर बेस्ड होता है, तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो हम इंटरव्यू क्वेश्चन पढ़ के जाते हैं ताकि क्या हो, हम अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएँ और इंटरव्यूअर को जवाब दे पाएँ। ओके, सो जावा तो हमारा बहुत बड़ा है, तो अभी सबसे पहले हम देखेंगे कोर जावा। ठीक है, कोर जावा का बेसिक इंटरव्यू क्वेश्चन। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जावा की, तो Java, what is Java, Java क्या है? तो हमें पता है जावा क्या है, एक हाई लेवल लैंग्वेज है। ठीक है, और ये क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, और अगर इसके फीचर्स की बात किया जाए तो क्या बोल सकते हैं, robust, secure, platform independent, high performance, multi thread, portable. ठीक है, और इसको डेवलप किसने किया था, जेम्स गोसलिंग ने डेवलप किया था 1991 में। ठीक है, इसको जेम्स गोसलिंग ने 1991 में डेवलप किया था। और सबसे बड़ा इसका फीचर्स जो होता है वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। ठीक है, और ये क्या करता है, ये अपना खुद का जे आर ई प्रोवाइड करता है और खुद का ए पी आई प्रोवाइड करता है। ठीक है, जे आर ई मतलब होता है जावा रन टाइम इन्वायरमेंट और ए पी आई मतलब होता है application programming interface. Okay, next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the difference between C and Java. देखो, हम मानते हैं कि अधिकतर जो लैंग्वेज निकल के आए हैं वो सी से ही या सी प्लस प्लस से निकल के आए हैं। तो अब यहाँ पे बेसिकली बात किया जाए अगर जावा का, तो जावा ही एक बोल सकते हैं एडवांस वर्जन है, इसका सी प्लस प्लस का। जो चीज़ें हम सी प्लस प्लस में नहीं कर पाते हैं वो चीज़ें भी हम जावा में कर सकते हैं आसानी से। तो आइए इसमें डिफरेंस देखते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या-क्या है। ठीक है, तो अगर हम कंपैरिजन करें कि प्लेटफॉर्म का, तो सबसे पहले हमें पता है कि जावा क्या है, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, जो कि सी प्लस प्लस क्या होता है, प्लेटफॉर्म पे डिपेंड कर, डिपेंड करता है। ठीक है, यानी कि जावा को किसी भी हार्डवेयर पे चलाया जा सकता है। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करें मेनली यूज़ फॉर, जावा किसके लिए यूज़ होता है और सी प्लस प्लस किसके लिए यूज़ होता है। तो जावा जो होता है मेनली यूज़ होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग के लिए, ठीक है, और वेब वेब बेस्ड प्रोग्रामिंग के लिए, जो मोबाइल एप्लीकेशन के लिए भी इस्तेमाल में आता है। लेकिन अगर हम सी प्लस प्लस की बात करें तो सी प्लस प्लस जो होता है वो ये यूज़ होता है सिस्टम प्रोग्रामिंग के लिए। मीन्स मेनली अगर हम बात करें तो ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह बनाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। ठीक है, और अगर हम डिज़ाइन गोल की बात करें सी प्लस प्लस और जावा की, तो अगर हम सी प्लस प्लस की बात करें डिज़ाइन गोल की, तो क्या होता है, C plus plus was design for system and application programming, it was an extension of C plus plus programming language. अगर हम बात करें तो ये क्या है, एक्सटेंशन है C plus plus programming language का, और ये सिस्टम एप्लीकेशन के लिए बनाया जाता है। लेकिन अगर हम बात करें डिज़ाइन गोल जो जावा का है वो क्या होता है, ये हर एक कंप्यूटिंग नेटवर्क को सपोर्ट करता है और ये डिज़ाइन किसके लिए होता है ताकि हम क्या करें, ईजी ईजिली चीज़ों को एक्सेस कर पाएँ, ठीक है। और अब हम बात करें यहाँ पे गो टू, गो टू का, तो सी प्लस प्लस में क्या होता है, गो टू स्टेटमेंट सपोर्टेड होता है, लेकिन जावा में नहीं होता है, ठीक है। और अगर हम मल्टी थ्रेड की, मल्टीपल इनहेरिटेंस की बात करें तो सी प्लस प्लस जो होता है वो मल्टीपल इनहेरिटेंस को सपोर्ट करता है, बट जावा उसको सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। Does not support multiple inheritance through class, ठीक है। अब इसमें कैसे होता है, can be achieve by interface in Java. हम क्या करते हैं, जावा में इंटरफेस के थ्रू हम इनहेरिटेंस कर सकते हैं। और अगर ऑपरेटर ओवरलोडिंग की बात करें तो सी प्लस प्लस में ऑपरेटर ओवरलोडिंग होता है, बट जावा में ऑपरेटर ओवरलोडिंग नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें पॉइंटर्स की, तो सी प्लस प्लस जो होता है सपोर्ट करता है पॉइंटर्स को, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं, हम प्रोग्राम लिख सकते हैं पॉइंटर के सी प्लस प्लस में। लेकिन अगर हम जावा की बात करें तो जावा इंटरनली पॉइंटर को सपोर्ट करता है, ठीक है। इसका मतलब हम प्रोग्राम नहीं लिख सकते हैं पॉइंटर के, ठीक है। ये रिस्ट्रिक्ट करता है पॉइंटर सपोर्ट को जावा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कंपाइलर की, तो अगर इसमें हम कंपाइलर की बात करें तो कंपाइलर और इंटरप्रेटर की, तो हमें एक चीज़ पता है कि सी प्लस प्लस जो होते हैं वो यूज़ क्या करता है, कंपाइलर ओनली, सिर्फ और सिर्फ कंपाइलर के यूज़ करता है, and run using the compiler which convert source code into machine code, ठीक है। मतलब क्या होता है, सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। लेकिन वहीं जावा की अगर हम बात करें तो वो सोर्स कोड को मशीन कोड में नहीं कन्वर्ट करता, वो बाइट कोड में करता है, ठीक है, कंपाइल टाइम पे ही। और इसमें क्या होता है, the interpreter execute this byte code at run time and produce output. Run time में ये बाइट कोड इंटरप्रेट होता है और फिर क्या क्या होता है, ये आउटपुट प्रोड्यूस करता है। लेकिन जावा में सिर्फ क्या होता है, ऑब्जेक्ट कोड बनता है और इसमें बाइट कोड बनता है, इतना हम समझ लेते हैं, ठीक है। C sorry C plus plus में हमारा ऑब्जेक्ट कोड बनता है और जावा में बाइट कोड बनता है, ठीक है। और अगर हम इसमें बात करें कॉल बाई वैल्यू और कॉल बाई रेफरेंस, तो सी प्लस प्लस दोनों को सपोर्ट करता है, लेकिन जावा जो सपोर्ट करता है कॉल बाई वैल्यू को ओनली सपोर्ट करता है, ठीक है। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो स्ट्रक्चर में क्या होता है, सी प्लस प्लस जो सा होता है वो स्ट्रक्चर यूनियन को सपोर्ट करता है, लेकिन Java does not support structure and union, ठीक है। थ्रेड की बात करें तो जावा क्या होता है, जावा में हमारा बिल्ट इन थ्रेड सपोर्ट होता है, लेकिन सी प्लस प्लस में बिल्ट इन सपोर्ट नहीं होता है। डॉक्यूमेंटेशन की अगर हम बात करें तो सी प्लस प्लस में क्या होता है, डॉक्यूमेंटेशन सपोर्ट नहीं करता, वहीं हम जावा में डॉक्यूमेंटेशन को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, सिंगल लाइन कमेंट और मल्टीपल लाइन कमेंट से, ठीक है। अब देखो वर्चुअल कीबोर्ड की बात करें तो सी प्लस प्लस जो होता है सपोर्ट करता है वर्चुअल कीबोर्ड, ठीक है, जिसमें हम डिसाइड कर सकते हैं कि ओवरराइड होगा फंक्शन या नहीं। लेकिन जावा में क्या होता है, no virtual keyboard, we can override all non static method by default, ठीक है, हम इसको डिफ़ॉल्टली ओवरराइड कर सकते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पे कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं। इनहेरिटेंस ट्री की अगर हम बात करें तो सी प्लस प्लस क्रिएट करता है न्यू इनहेरिटेंस ट्री ऑलवेज। और जावा की अगर हम बात करें तो जावा क्या होता है, use a single inheritance tree always. ठीक है, क्यों क्यों ऐसा होता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्यों होता है, तो इसलिए होता है because all class are the child object in Java class. ठीक है, जावा क्लास में जितने भी क्लास होते हैं सबको हम क्या करते हैं, चाइल्ड ऑब्जेक्ट मान के चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हार्डवेयर की। तो हार्डवेयर सी प्लस प्लस में क्या होता है, C plus plus is near to hardware but Java is not. ठीक है, Java so interactive with hardware, hardware से बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव होता है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पता है हमें दोनों हैं। ठीक है, सी प्लस प्लस भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है और जावा भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है। ठीक है, बस थोड़ा सा इन थोड़ा सा इनका अंतर होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो question number third, list the feature of Java programming language. सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फीचर्स। तो फीचर में सबसे पहले हम बात करें अगर तो जावा क्या है हमारा बहुत ही सिंपल है, इसको ईजी कर लर्न करने में ईजी है, इसके सिंटैक्स वगैरह को याद करने में आसानी होती है। दूसरा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, लैंग्वेज है, पोर्टेबल है। ठीक है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मतलब क्या, हर चीज़ों को ऑब्जेक्ट मान के हम डिफाइन कर सकते हैं, और पोर्टेबल भी है। ठीक है, किसी भी प्लेटफॉर्म पे चलाया जा सकता है और हमें पता है प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट भी है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें तो जावा जो होता है हमारा सिक्योर होता है, रोबस्ट होता है, आर्किटेक्चरल न्यूज न्यूरल होता है। ओके, एंड इंटरप्रेटर की अगर इसमें हम बात करें तो ये क्या होता है, Java use just in time interpreter along with compiler, and इसका परफॉर्मेंस जो होता है बहुत ही हाई होता है और मल्टी थ्रेड होता है। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, डायनेमिक होता है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं हमारे जावा के फीचर्स हैं। नेक्स्ट है what do you understand by Java virtual machine. Short form में इसको बोला जाता है J V M, J V M. ठीक है, जे वी एम मतलब होता है जावा वर्चुअल मशीन। अब ये जावा वर्चुअल मशीन क्या करता है, ये क्या करता है, इनेबल कर देता है कंप्यूटर को कि रन जावा प्रोग्राम। ठीक है, जावा प्रोग्राम को रन करने के लिए जावा वर्चुअल मशीन काम करता है। और ये कैसे काम करता है, run time engine which call main method present in Java code. Okay, तो ये क्या करता है, यहीं से हमारा जो भी होता है जावा कोड कंपाइलर होता है जे वी एम से बाइट कोड में बदल जाता है, और ये फिर क्या होता है, मशीन इंडिपेंडेंट होता है and close to naive code के क्लोज होता है। नेक्स्ट बात करते हैं what is the difference between J D K, J R E and J V M. तो सबसे पहले हम इसका फुल फॉर्म जानते हैं। जे डी के मतलब होता है Java development kit, J R E मतलब होता है जावा रन टाइम इन्वायरमेंट, और जे वी एम मतलब होता है जावा वर्चुअल मशीन। ठीक है, सबकी डिफिनीशन से ही, फुल फॉर्म से ही हमें पता चल जाता है सही चीज़ें क्या हैं। जेवीएम यानी कि जावा वर्चुअल मशीन क्या है, एक वर्चुअल मशीन है जो क्या करता है, प्रोवाइड करता है रन टाइम इन्वायरमेंट, ठीक है, जो क्या करता है बाइट कोड को एक्सिक्यूट किया जाता है। फिर उसके बाद जे आर ई जो होता है वो क्या होता है, रन टाइम इन्वायरमेंट होता है जो इम्प्लीमेंट करता है जे वी एम को, ठीक है। और जे डी के क्या होता है, वो हमारा जावा डेवलपमेंट किट होता है जो क्या करता है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, जिसमें एपलेट्स वगैरह को इस्तेमाल होता है, ठीक है। अब इसमें अगर हम बात करें तो प्लेटफॉर्म जो है ओरेकल ने रिलीज़ किया है जे डी के का, वो तीन टाइप का है, स्टैंडर्ड एडिशन, इंटरप्राइज एडिशन और माइक्रो एडिशन, ठीक है। तीन टाइप का जे डी के रिलीज्ड है, ठीक है। स्टैंडर्ड एडिशन होता है, इंटरप्राइज और माइक्रो एडिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many type of memory area are located in J V M. J V M में कितने टाइप के मेमोरी एरिया लोकेटेड होते हैं? तो अगर हम बात करें मेन टाइप का, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, ये टोटल फाइव टाइप के होते हैं। तो पहले सबसे पहला हमारा क्या होता है, क्लास एरिया, दूसरा होता है हीप, तीसरा होता है स्टैक, और चौथा प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर, और पांचवा नेटिव मेथड स्टैक, ठीक है। बाकी आप पॉज करके पढ़ सकते हैं इसको अगर पढ़ना चाहें। नेक्स्ट मूव करते हैं आगे। नेक्स्ट है व्हाट इज़ जिट कंपाइलर। बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल, कॉमन ही क्वेश्चन है जिट कंपाइलर। जिट क्या होता है हमारा, जस्ट इन टाइम कंपाइलर, ठीक है। जस्ट इन टाइम कंपाइलर क्या होता है, it is use to improve performance, ठीक है। प्रोग्राम का हमारा जो जावा हम कोड लिख रहे हैं उसके प्रो, उसको उसके परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल होता है just in time compiler. Next बात करते हैं व्हाट इज़ प्लेटफॉर्म. प्लेटफॉर्म क्या है, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म क्या होता है, एक कोई हार्डवेयर होता है या सॉफ्टवेयर इन्वायरमेंट होता है जो क्या होता है किसी भी पीस ऑफ सॉफ्टवेयर को एक्सिक्यूट करता है। और अगर हम बात करें तो हमारे पास दो टाइप के प्लेटफॉर्म होते हैं, कौन-कौन से, सॉफ्टवेयर बेस्ड प्लेटफॉर्म और हार्डवेयर, ठीक है। Software and hardware based program platform होते हैं हमारे पास। नेक्स्ट बात करते हैं what are the main difference between Java platform and other platform. Java के प्लेटफॉर्म और अदर प्लेटफॉर्म में अंतर क्या है? तो अगर हम बात करें जावा के प्लेटफॉर्म और अदर प्लेटफॉर्म में अंतर क्या है, तो यहाँ पे डिस्कस करते हैं इसको, ठीक है। Java is the software based platform, ठीक है। जावा क्या है हमारा सॉफ्टवेयर बेस्ड प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे क्या होता है अदर प्लेटफॉर्म में भी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बेस्ड प्लेटफॉर्म, ठीक है। मतलब अदर जो प्लेटफॉर्म होते हैं वो हार्डवेयर भी हो सकते हैं और सॉफ्टवेयर भी हो सकते हैं, लेकिन जावा जो है हमारा सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और जावा क्या है, executed on the top on the hardware platform, मतलब हार्डवेयर के टॉप पे ये एक्सिक्यूट होता है। लेकिन अदर प्लेटफॉर्म क्या होते हैं, ओनली हैव हार्डवेयर कंपोनेंट होते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं, what gives Java its write once and run anywhere nature. मतलब क्या है, शॉर्ट फॉर्म में इसको बोलते हैं WORA, W O R A, write once run anywhere. ठीक है, कभी कभी पूछ लिया जाता है शॉर्ट फॉर्म, वोरा का फुल फॉर्म बताओ। तो वोरा मतलब क्या होता है, ये भी एक जावा का फीचर है वोरा। वोरा मतलब क्या है कि हम कभी भी जावा के कोड को कहीं भी लिखें और फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पे चलाएं या फिर कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये हमें जावा एक प्रीफेस प्रोवाइड करता है जिसमें हम क्या कर सकते हैं कि एक बार कोड को लिखें और कहीं भी उसका इस्तेमाल कर लें। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं what is class loader. Class loader क्या होता है, तो क्लास लोडर जो होता है एक सब सिस्टम होता है जेवीएम में, जो क्या होता है, यूज़ होता है क्लास फाइल को लोड करने पे, करने के लिए। ठीक है, मतलब जब हम कोई भी रन करते हैं जावा प्रोग्राम तो सबसे पहले क्या होता है, वो वो लोड होता है क्लास लोडर से। ठीक है, अब हमारे पास टोटल तीन प्रकार के क्लास लोडर होते हैं। ठीक है, ओके, तो कौन-कौन से होते हैं एक बार देख लेते हैं। सबसे पहला जो होता है हमारा बूटस्ट्रैप क्लास लोडर होता है, दूसरा होता है एक्सटेंशन क्लास लोडर और तीसरा होता है सिस्टम एप्लीकेशन क्लास लोडर। ठीक है, अब जो बूटस्ट्रैप, अब इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं इसको। ठीक है, बूटस्ट्रैप जो होता है आर टी डॉट जैर होता है और फिर इसका एक्सटेंशन जो होता है हमारा एक्सटेंशन क्लास लोडर वो Java home J R E lib extend directory से करके होता है, इसका जो लोकेशन फाइल होता है। ठीक है, और जो एप्लीकेशन क्लास लोडर होता है उसमें क्या यूज़ करते हैं, क्लास पाथ इस्तेमाल करते हैं, सी पी। ठीक है, आप इसको पढ़ सकते हैं। Is empty Java file name a valid source file, सबसे कॉमन क्वेश्चन, क्या एम्प्टी जावा फाइल जो होता है वैलिड होता है? Yes, Java allow you to save file by dot Java only. ठीक है, we need to compile it by java c dot Java and run by Java class name. Let's take simple example, यहाँ पे एग्जांपल भी दिया हुआ है। ठीक है, तो मतलब होता है डॉट जावा से ही सेव कर सकते हैं, एम्प्टी फाइल नेम भी वैलिड होता है जावा में, लेकिन डॉट जावा होना चाहिए। ठीक है, तो जावा सी डॉट जावा करके हम कंपाइल करेंगे तो हो जाएगा। It delete next main exit और null keyword in Java, no, delete next main ये सब कीवर्ड नहीं होते हैं जावा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, if I don't provide any argument on command line then what will the value store in string array parse into the main method, empty और नल। ठीक है, तो पूछ रहा है कि अगर हम कुछ भी नहीं प्रोवाइड करते हैं तो मेन मेथड में क्या होगा, एम्प्टी होगा या नल होगा। तो सिंपल सी बात है, ये क्या होगा, ये एम्प्टी होगा बट not नल। ठीक है, खाली होगा बट not नल। ठीक है, ये चीज़ याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, what if I write static public void instead of public static void main. अगर हम क्या कर सकते हैं, जैसे हम कोई भी प्रोग्राम रन करते हैं तो वहाँ पे लिखते हैं पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, लेकिन अगर उसी की जगह राइट स्टैटिक पब्लिक वॉइड लिखें तो क्या होगा, ठीक है, तो कुछ नहीं होगा, प्रोग्राम जो होगा हमारा क्या होगा, करेक्टली रन होगा, ठीक है। Order of specifier does not matter in Java, यानी कि हमारा प्रोग्राम तब भी रन होगा, इसमें ऑर्डर मैटर नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, what is the default value of local variable. Local value, local variable की डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ क्या होती हैं, ठीक है। तो लोकल वैल्यूज़ जो होती हैं वो इनिशलाइज नहीं की जाती, ठीक है, any default value. The local variable are not initialize any default values, neither primitive nor objective reference. Okay, next हम बात करते हैं what are the various access specifier in Java. अलग अलग एक्सेस स्पेसिफायर क्या होते हैं जावा में, ठीक है। तो जावा दे जावा जो होता है हमें कई सारे स्पेसिफिक स्पेसिफायर प्रोवाइड करता है, जो कीवर्ड्स होते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं, जैसे हमारा पास हो गया पब्लिक, प्रोटेक्टेड, डिफ़ॉल्ट, प्राइवेट, ठीक है, ये सब क्या है हमारे स्पेसिफायर हैं। तो पब्लिक में क्या होता है, पब्लिक मतलब दिखाता है कि मेथड जो वेरिएबल है और जो डिफाइन है पब्लिक में, ठीक है, can be access by any class और मेथड, इसको किसी भी क्लास और मेथड से एक्सेस किया जा सकता है। प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड जो होता है can be access by class of same package, मतलब सेम पैकेज का ही क्लास इसको एक्सेस कर सकता है प्रोटेक्टेड को, ठीक है। डिफ़ॉल्ट जो होता है, डिफ़ॉल्ट जो होता है वो एक्सेसिबल होता है विद इन पैकेज ओनली, ठीक है, किसी एक ही पैकेज में, ठीक है। By default all class method are variable are of default scope, ठीक है। प्राइवेट क्या होता है, प्राइवेट, अब देखो कई सारे लोग पब्लिक, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट में अंतर पूछते हैं, तो ये चीज़ याद रखना। प्राइवेट जो होता है, प्राइवेट क्लास क्या होता है, मेथड और variable define a private can be access within class only, उसी क्लास में ही सिर्फ इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन देखो पूछा जाता है प्राइवेट और प्रोटेक्टेड में अंतर, तो प्राइवेट जो होता है हमारा उसी क्लास में हम उसको एक्सेस करते हैं, ठीक है, लेकिन प्रोटेक्टेड को क्या कर सकते हैं हम कि उसी पैकेज के अंदर, ये पैकेज के अंदर एक्सेस किया जाता है और ये क्लास के अंदर, सिर्फ एक क्लास के अंदर ही क्लास को एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन इसमें पैकेज के अंदर प्रोटेक्टेड में, ठीक है, ये अंतर होता है। What is the purpose of static method and variable, static method और वेरिएबल का पर्पज़ क्या होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें स्टैटिक का मकसद क्या होता है, the method of method और variable define are static are share among all object of the class, ठीक है, सभी ऑब्जेक्ट के क्लास को स्टेट, आ, क्या करते हैं, शेयर करते हैं, ठीक है। और स्टैटिक पार्ट जो होते हैं क्लास के, ठीक है, वो ठीक है, ये पार्ट होते हैं क्लास के, ऑब्जेक्ट के नहीं, ठीक है। Static variable are store in class area, ठीक है, स्टैटिक वेरिएबल जो होते हैं क्लास एरिया में स्टोर्ड होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। आगे बढ़ते हैं। What are the advantage of package in Java, package के एडवांटेज क्या है जावा में, ठीक है। तो पैकेज क्या होते हैं, पैकेजेस जो होते हैं कुछ एडवांटेज यहाँ पे दिए हुए हैं। Packages avoid the name कैसे क्लासेस, ठीक है, मतलब पैकेज जो होते हैं नेम क्लासेस को अवॉइड करते हैं, मतलब बार बार नाम रिपीट हो गया, क्रैश नहीं करते हैं। The package provide easier access control, easier access control provide करते हैं। We can only, we can also have the hidden class that are not visible outside and use by package, ठीक है। It is easier to locate the related class, ठीक है। मतलब क्या होता है, ये एडवांटेज होता है कि हम आसानी से किसी भी फाइल को लो, लोकेट कर सकते हैं, ठीक है। और hidden class are not visible outside and use by the package, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, what is the output of the following program, इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ हो, होगा, यहाँ पे दिया है public static void main string argument, ठीक है। System, system out print L N ten plus twenty Java point, ठीक है। System out print L Java point, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या किया गया है, जावा पॉइंट को रिप्रेजेंट करना है। तो इसका मतलब क्या होगा, जावा पॉइंट प्रिंट करेगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या है हमारा स्ट्रिंग में है, और टेन प्लस ट्वेंटी यानी कि क्या हो जाएगा, टेन प्लस ट्वेंटी देगा। और ऊपर जो है टेन प्लस ट्वेंटी यानी कि थर्टी, और फिर ये क्या है स्ट्रिंग में जावा पॉइंट, तो यानी कि थर्टी जावा पॉइंट और Java point ten plus ten twenty ऐसा देगा, ठीक है। तो इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, जावा थर्टी जावा पॉइंट और जावा पॉइंट टेन ट्वेंटी ऐसा, ठीक है। तो इसका एक्सप्लेनेशन दिया है, वो सबको पता होगा, बहुत ही ईजी होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, what is the output of following program, इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा, ठीक है। तो इस प्रोग्राम का भी देखो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी इंटू, देखो जैसे प्रीवियस प्रोग्राम था टेन इंटू ट्वेंटी क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड जावा पॉइंट, और जावा पॉइंट ये क्या होगा, अब यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई में क्या होगा, इसका भी मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है। जोड़ने को तो जोड़ देता है लेकिन मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो दो हंड्रेड जावा पॉइंट और जावा पॉइंट टू हंड्रेड ऐसा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास what is the output of following program, इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा, ठीक है। तो इस प्रोग्राम का अगर हम बात करें आउटपुट की, तो देखो क्या दिया है हमारे पास, दिया हुआ है public main for int I is equal to zero और ज़ीरो आई प्लस प्लस, और यहाँ पे क्या है हेलो जावा पॉइंट, ठीक है। इसमें क्या है, हेलो जावा पॉइंट, तो इसका आउटपुट क्या होगा? तो अगर हम इसके आउटपुट की बात करें तो यहाँ पे इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, आउटपुट हो जाएगा इसका ज़ीरो, ठीक है, क्योंकि हमने इंटीजर वैल्यू इसमें क्या प्रोवाइड कर रखी है, ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है कोर जावा, ठीक है, object oriented concept, initial oops interview question. Object oriented programmings में जो भी क्वेश्चन इंटरव्यू आते हैं वो आते हैं। तो अब यहाँ से हम जो है नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो स्टार्टिंग करेंगे और बाकी नेक्स्ट वीडियो में बात करें। इसका डिस्क्रिप्शन लिंक नेक्स्ट इस वाले का नीचे दे देंगे कमेंट, कमेंट बॉक्स में। Okay, thank you.